हनुमान जी के नाम पे जो डायलॉग चिपका रखे हैं, जब उनकी पूंछ पर आग लगाई जाती है तो वो कहते हैं, तेल तेरे बाप का, कपड़ा तेरे बाप का, आग तेरे बाप की, अब जलेगी भी तेरे बाप की। ये है हनुमान जी के डायलॉग और ये है Adipurush.
एग्जैक्टली, और ये आ, इसने खुद नहीं बनाया है, ये वो देख के आए हैं, हम वो टॉर्चर सहन करके आए हैं, क्योंकि हम तो गए रामायण देखने के लिए थे, लेकिन जो हम देख के आए हैं वो इस तरह के dialogues के साथ कुछ कुछ भी बना दिया गया है।
अबे सड़क छाप यार डायलॉग दे रखे हैं, भगवानों की तो इज्जत कर लो। हर बार इसी बात पे बोलते हो ना, हिंदू धर्म को ठेस पहुंचाया है या आ, हमारे सेंटिमेंट खराब हो गए, क्या होता है, आहत हो गए और ऑफेंड हो गए हम।
आहत हो गए।
ये सड़क छाप दिल्ली के डायलॉग कहां से आए? तू जानता है मुझे कौन है मैं?
और और ऐसे नहीं, मुझे ये समझ नहीं आया कि ये कौन से युग की, मतलब कुछ लोगों ने ये कहा कि भाई ये तो कलयुग की रामायण है, क्योंकि बाहर जो ऐसे लोग बोल रहे थे अरे ये तो कलयुग की रामायण है, वो इसलिए बोल रहे थे क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि किस तरह के dialogues वो बोल रहे हैं।
तू जानता है
पहले शुरुआत में पता है क्या बोलती है सीता जी, वो बोलती है कि आ, शेष, जो कि मतलब शेष तुम्हारा, तुम्हारे भाई कहाँ है, भाई कहाँ है, उसके बाद कहते हैं भाई बाहर गए हैं।
क्या बोलती हैं? हाँ। हाँ,
अरे और कुछ कटु कुछ शॉर्ट्स बाद कहते हैं भैया भैया पे आ जाते हैं। तो क्या डायरेक्टर और डायलॉग राइटर की खुद भूल गए थे कि यहाँ पर
डायलॉग राइटर माल फूक के बैठे थे।
नहीं, डायलॉग राइटर नहीं, जो
डायलॉग राइटर कुछ सोच समझ के तो नहीं कर रहे थे, ये तो मुझे समझ में आ गया, क्योंकि इतने सड़क छाप डायलॉग यार, वो वहां पे आ, हनुमान जी पहुंचते हैं। अब देखिए ये कोई स्पॉइलर नहीं है, हनुमान जी पहुंचते हैं अशोक वाटिका, वहां पे सीता जी होती हैं, वहां पे वो उनको बताते हैं कि मैं रामदूत हनुमान हूँ, मतलब बजरंग अपना नाम जो उन्होंने फिल्म के अंदर बताया हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
अचानक से रावण के कुछ जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं वो पहुंच जाते हैं वहां पे।
हम्म।
अब इसी भाषा पे आना पड़ेगा मुझे क्योंकि फिल्म इसी भाषा पे है। तो सिक्योरिटी गार्ड वहां पे वहां पे आते हैं और अचानक से उनके मुंह से निकलता है हनुमान जी के लिए, ए तेरे बुआ का बगीचा है ये जो यहाँ घूमने आ गया है।
Exactly, और हम हम्म। क्या?
अबे
एग्जैक्टली, हम खुद भूल गए कि हम Adipurush देखने आए हुए हैं, क्योंकि जिस तरह के dialogues इधर लिए गए हैं bollywood में, वो जो बिल्कुल वैसी फिल्में नहीं बनती मासी, और जिसमें वो गली गुंडे वाला रोल दिखाया जाता है, उस तरह के जो dialogues थे वो यहाँ पर चेपे गए हैं।
अबे अंगद जाते हैं वहां पे रा, रावण के पास जाते हैं, जब वो अपना इनका जो था वो जासूस वासूस वापस करने के लिए।
<laughs> स्पॉइलर दे रहे हो तुम।
एक तो हमें पता था कि शांति शांति, ये कौन सा स्पॉइलर है, शांति प्रस्ताव के साथ, मतलब हमने तो यही सुना था।
<laughs>
खैर जो भी है, वहां पहुंचते हैं रावण के पास और जाके कहते हैं कि बड़ा प्यारा डायलॉग था, मैं लिख के लाया हूं, आज खड़ा है कल लेटा हुआ मिलेगा।
हम्म।
अबे क्या चल रही है, आज खड़ा है कल लेटा हुआ, क्या बच्चों की
मतलब वहां पर ऐसी हालत हो रही थी कि समझ नहीं आ रहा था कि इस बात को क्या, मतलब किस तरीके से कि हम क्या देखने आ गए हैं यहाँ पर। और दूसरी चीज, अगर लोगों को ये लग रहा हो कि हाँ भाई बच्चों को दिखा सकते हैं, ये दिखाने के लिए कि चलो हमारा मतलब रामायण दिखाएंगे उन्हें, ताकि आज की जो जनरेशन, आज के जो बच्चे हैं वो कुछ सीख पाए, प्लीज don't, क्योंकि वो एक बार को जो क्या, जो उसके अंदर कार्टून्स है ना, उन्हें देख के खुश हो जाएंगे।
सीखने को मिलेगा। देख भाई तू तो ये मतलब तू खुद से कह रही है ये बात तो है ना, मैं कह रहा हूं कि मैं मेरे आसपास जो ऑडियंस बैठी हुई थी वो ऑडियंस कह रही थी कि यहाँ पे मतलब ये बच्चों के लिए लायक तो कुछ नहीं था, बच्चों को क्या ही सिखाएंगे इसको दिखा के, एंटरटेनमेंट के नाम पे इन्होंने कचरा कर दिया।
हम्म।
ये लोगों ने कहा, मेरे आसपास जो लोग थे हर बार मेरे शब्द होते कि भाई मैं कई बार फिल्म देखने जाता हूँ और मैं एकदम ऐसा हो जाता हूँ, मैं ये क्या बकवास थी यार।
चेंज हो जाता है।
इस बार देख के भाई कसम से मेरे को मेरे अपने सेंटिमेंट्स ऑफेंड करने का मन कर रहा है, क्योंकि ये सच में बहुत यार क्या बना के रख दिया है आपने
इतना गुस्सा कर रहे हैं ना अभिषेक, इतना गुस्सा इसलिए कर रहा है क्योंकि शायद उसने बहुत सारी होप्स मतलब you know बांध के रखी हुई होंगी। मैं इतना ज्यादा डिसअपॉइंटेड नहीं हूँ क्योंकि मेरी एक्सपेक्टेशंस पूरी हुई है।
भाई। अरे लेकिन मैं कह रहा हूँ कि हम लोग ने शुरू से, मतलब तूने भी वीडियो करी मैंने भी करी, हमने सबने शुरू से ये कहा है, जब teaser आया था जमानों पहले, जब इन्होंने अपनी जो trailer और जो फिल्म की रिलीज थी वो इतनी आगे बढ़ा दी थी, जब इनिशियली ये कब जनवरी में आनी थी, मेरे ख्याल कब आनी थी,
हम्म नहीं ये आनी थी शायद अक्टूबर में आनी थी ये।
ये जब भी आनी थी, इन्होंने इतने लंबे आगे खिसका दिया, सोचा कि भाई इतने इसके अंदर कुछ अच्छा करेंगे, कुछ बदलाव करेंगे, भाई और कुछ नहीं बदलना था तो कम से कम ये डायलॉग बदल देते।
हम्म सात महीने इन्होंने लिए पूरे और उसके बाद ये किए। नहीं नहीं, पर मैं स्पॉइलर दे देती हूँ, मैं आपको स्पॉइलर दे देती हूँ।
ये क्या बुलवा रहे हो तुम यार?
स्पॉइलर ये है, नहीं नहीं स्पॉइलर दे देती हूँ पहले, पहले मैं स्पॉइलर दे दूँ, पहले मैं स्पॉइलर दे दूँ,
VFX VFX गंदे, dialogue गंदे, एक्टिंग गंदी, अबे पूरी पिक्चर स्पॉइल्ड है, पूरी पिक्चर गंदी हो रखी है यार, तू क्या स्पॉइलर देगी?
मैंने स्पॉइलर दे देती हूँ कि जो आपको लग रहा था कि उन्होंने मेकर्स ने छह सात महीने लेके इसके अंदर कोई करेक्शन किया, तो I am sorry to say disappoint हो जाएंगे आप ये जाके देखने में कि वहां पर कुछ नहीं बदला गया है।
अबे एक सीन तो ऐसा आता है ना, एक अच्छा वो जो हनुमान जी वाला जो मैंने पहले आपको सीन बताया, उससे पहले वो जो आग लगाई थी वो इंद्रजीत लगा रहे थे, ठीक है जी।
सेम है, सेम सेम, समझ गए ना?
तो वो आग जैसी लगाई, इंद्रजीत बोलते हैं जली ना जली ना, ऐसा लग रहा था अक्षय कुमार का मीम लगा दिया यहाँ पे, जली ना तेरी भी जली ना।
हम्म सीरियसली नहीं, वहां पर बहुत सारे dialogues ना मीम ही थे और जिस तरीके से वो डायलॉग डिलीवरी भी हुई है ना
अबे एक टाइम पे भाई, एक टाइम पे तो वो वाला सीन आया था, वो वाला याद है तेरे को, वो जो एक बार में वो कहते हैं कि भाई निकल यहाँ से, मतलब जब वो जब वॉर का सीक्वेंस आता है तो उसके बाद वो कहते हैं कि निकल, और मुझे लग रहा था कि भाई ये जो तो आपने करा है ना निकल, ये पूरा पूरा वही था हिंदुस्तानी भाऊ वाला।
जाने के लिए। हम्म
मैंने कहा पूरा डायलॉग ना बोल जाना, कम से कम थोड़ी धार्मिक मूवी छोड़ दो, ये निकल पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं है तेरे को, क्या है इस देश को तेरी।
हम्म <laughs> धार्मिक नहीं नहीं नहीं, तुमने एनिमेशन मूवी देखी होगी रामायण के ऊपर ही, तुमने रामानंद सागर जी की रामायण देखी होगी, लेकिन तुमने कहीं भी नहीं, कहीं भी ये देखा कि रा, राम रावण जो है वो ऐसे चल रहा है, वो जो वॉक लिए है,
भाई मैंने देखी नहीं है वो, जी है भाई, वो बहुत बढ़िया थी वो। रावण नाच रहा है भाई, रावण नाच, ऐसा लगता है, ऐसा लग रहा है रावण जो है ना वो संजय दत्त की मिमिक्री कर रहा था, ए सर्किट क्या हाल है भाई, ऐसे करके, भाई कसम से ऐसा लग रहा है।
है? लेकिन एक और चीज बता देते हैं इनको, आ, क्या बोलते हैं अभिषेक, कि इन्होंने पता है क्या सोचा था कि जब मैं जब भी मैंने ये कहा कि Prabhas as Ram wrong choice, तो सबने कहा कि अरे तुम तो हेटर्स हो, तुम तो नेगेटिविटी फैलाते हो।
हाँ
मैं आपको बता देती हूँ कि फिल्म देखने के बाद भी शायद आप लोग भी ये बोलेंगे कि हाँ यार नहीं बैठ पाए वो उस जगह, नहीं कर पाए अपने कैरेक्टर के साथ जस्टिस।
यार मैं मैं एक चीज साफ करना चाहता हूँ यहाँ पे, ठीक है।
हम्म
आ, फिल्म से पहले आप मेरे को इतनी, आप भी मुझे गालियां दे रहे थे, बहुत लोग थे, मतलब आप पर्टिकुलर में नहीं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे जो मुझे गालियां दे रहे थे कि तू हेटर है, तू नक्सली है, तू एंटी हिंदू है, और तू तू पाकिस्तान चले जा, और तो बाकी जो माँ और बहन वाली जो याद करी जाती है गालियां वो तो अलग हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म हाँ। अच्छा ये सब तुम्हें गालियां पड़ी हैं? हाँ वो नहीं।
लेकिन मैं ये फिल्म देखने के बाद साफ कहना चाहता हूँ, मैं हेटर बन गया हूँ।
हम्म
इस फिल्म में लव करने के लिए कुछ नहीं है, हेट करने के लिए बहुत कुछ है।
और शायद अगर आप भी अगर मूवी देखने के लिए जाएंगे तो आप खुद ही सोचेंगे कि अभिषेक को या फिर इधर जो गालियां बरसाई हैं आपने वो गलत किया है, क्योंकि वो सारी उठाकर आप उधर बोलने बोलने का मन करेगा।
अबे फ्लैश वा- इन, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि इंद्रजीत को फ्लैश बना दिया यार, डीसी डीसी का फ्लैश बना दिया, वो दौड़ता फिर रहा है, रंगीन आंख छोड़ता हुआ वो भाग रहा है, दौड़ रहा है।
फ्लैश भी और किस तरीके से उसके dialogues दिए। और
मैं कहा चल क्या रहा है? अच्छा एक तो रेफरेंस तूने पता नहीं पकड़ा या नहीं पकड़ा, नहीं लड़ने तो तेरे को पसंद आई है, तेरे को पसंद आई है, मैं मैं छोड़ूंगा नहीं वरना
हम लड़ने वाले हैं अभी। <laughs> नहीं नहीं। ये क्योंकि हमारे पास दोनों के पास इतने सारे पॉइंट्स हैं ये वाले बोलने के लिए कि नहीं इतनी गंदी थी, नहीं इतनी गंदी थी।
भाई, यही मैं कह रहा हूँ। अच्छा एक रेफरेंस तो ऐसा आया था कि भगवान राम से लास्ट में ऐसे स्पॉइलर वॉइलर कुछ नहीं है, देखो इसके अंदर मारते हैं, क्रिएटिव वेज ढूंढ रहे थे, तो वो एक ना तीर ऐसे छोड़ा, वो ऐसे सू करता हुआ गया, सबको ऐसे मारता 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 उनके हाथ में वापस आ गया।
धीरे धीरे सब बता देगा। हम्म हम्म हम्म।
मैंने कहा मैंने गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी देखी ही नहीं है, मैंने योंडू का तीर देखा ही नहीं है, उसने वो कैसे मारता है, कैसे वो आग छोड़ता हुआ गोल घूमता हुआ वापस उसके हाथ में आता है, मैंने देखा ही नहीं है, मुझे क्या पता, इतना ओरिजिनल था यार ये तो।
<laughs> और दूसरा वो सब भी छोड़ो, वहां पर लास्ट में उन्होंने बाहुबली के ना कुछ कपड़े बच गए होंगे, तो उन्होंने एस एस राजा मौली से ये बोला कि यार जो उनके Prabhas के कपड़े हैं वापस ले आओ, यहीं पे यूज कर लेंगे। जो बाद में वॉर सीन दिखाया गया है, जो युद्ध वाला सीन है, उसके अंदर जो वो कपड़े पहन के आए हैं वो बिल्कुल बाहुबली वाले हैं।
भाई अभी तक अच्छा एक मैं आपको इनकी चालबाजी और बताता हूँ, बहुत शानदार सी।
हम्म।
इन्होंने teaser निकाला, उसके अंदर पता चल गया ये कि भैया इन्होंने लेदर के जो हैं आउटफिट टाइप के बनाए थे, मतलब लेदर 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 के शूज थे as an footwear and leather के वो थे एक्सेसरीज थे जो उन्होंने पहन रखे थे।
और जूते भी आ गए हैं।
वॉर सीक्वेंस आता है, पूरे कपड़े लेदर के, अबे चमड़ा पहना दिया तुमने भगवानों को, दूर रखते हैं उनसे।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, और उस तरह का जो दिखाया है वहां पर ऑल्सो लॉर्ड राम को खूब घूसे, मतलब घूसे पड़ते हुए दिखाए गए हैं। रावण ने खूब, जैसे होता नहीं गली फाइट होती है तो उसमें दिखाया जाता है कि हाँ, या फिर नॉर्मल bollywood मूवी में भी कि भाई विलेन भी पीट रहा है बिल्कुल हीरो को और ये सारी चीजें, तो यहाँ पर भी जो राम है Prabhas जो प्ले कर रहे हैं उनको भी दो चार घूसे वूसे सब अच्छे से पड़े।
दो चार नहीं पढ़े तो बहुत शानदार तरीके से, बहुत ज्यादा भगवान भगवान को मतलब भाई रावण के हाथों भगवान को मारते हुए दिखा दिया यार, मतलब मेरे को ऐसे, मतलब ठीक है तुमने देखो फाइट सीक्वेंस अगर तुमने रखना था तो कम से कम ये ना बोलते ना कि भैया ऐसे हुआ वैसे हुआ थोड़ा सा।
यार ऐसे बताऊंगी उनको अच्छा नहीं लगेगा ना, वो ही सोचेंगे हमें गाली देने लग जाएंगे जबकि हमने तो कुछ नहीं किया। दूसरा मॉडर्न रामायण के नाम पर आप कितना कुछ मॉडर्न करेंगे, उसके अंदर ये तो पता था ना कि
मेरे पास तो लिखा हुआ है भाई, बथेरा बथेरा सामान लिखा हुआ है, मैं मैं स्क्रॉल करता हुआ पागल हो जाऊंगा।
मेरे पास भी बहुत लिखा हुआ है, लेकिन कब तक बोलूं
इंद्रजीत को वो बना दिया उन्होंने टैटू हेड, ऐसा लग रहा था पालिका से होता हुआ आया, पूरे सर से लेकर पैर तक टैटू ही टैटू बनवा रखे हैं।
इतने सारे,
और ये वो बंदा था टार्जन the wonder car वाला, वत्सल सेठ है नाम, क्या नाम है भाई का,
लेकिन तुम्हें <laughs> हाँ वत्सल वत्सल सेठ, वत्सल सेठ की बात करें, लेकिन यहाँ पर मुझे ये बताओ अभिषेक, ये बताइए कि ये जो कॉस्ट्यूम के साथ किया है, ये जो dialogues के साथ किया है, जो VFX के साथ किया है, जो कास्टिंग के साथ किया है, तो फिल्म में बचा क्या?
ऐसा सा यार वो
क्योंकि जो फिल्म, अच्छा स्टोरी लाइन के साथ भी जो किया है वो तो आपको बताना ही नहीं सकते।
भाई कृति कृति सैनन, मतलब नहीं स्टोरी लाइन बता दो, बचा क्या इसमें, नया क्या है?
स्टोरी लाइन में ये है कि उन्होंने एक पार्ट को उठाया, उसके अंदर से भी बहुत सारे कैरेक्टर्स को गायब कर दिया और सिर्फ उतना पार्ट दिखाया है जहां से सीता हरण होता है और उसके बाद वो युद्ध जीत के सीता को वापस लेके आते हैं, सिर्फ उतना पार्ट, और उस पार्ट के अंदर से भी इतने कट्स हैं।
अच्छा एंड में, अच्छा एंड में वो जो मतलब तब इंट्रोड्यूस कर दिया इन्होंने कि वो है क्या नाम है, पुष्पक विमान, हालांकि नाम वगैरह नहीं लिया, लेकिन उससे पहले खाली वो सीजी का कौवा या क्या था वो बैट, क्या वो बड़ा चमगादड़ सा था, उसके ऊपर रावण घूम रहा था, तो वो तो गंदा ही लग रहा था।
हम्म हम्म वो चेंज नहीं हुआ है तो आपको ये बता देते हैं कि हाँ।
पहली, पहली चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज ये हो गई कि भैया वो रावण था या बैटमैन था? सारे चमगादड़ों को घुमा रहा था यार वो।
वहाँ पर जितने भी ये सीजीआई यूज किया, जो सबसे पहले teaser में एक शॉट आया था मैं यहाँ पर लगा दूंगी, उसमें वो स्टार्टिंग वाला शॉट है, स्टार्टिंग के जो कुछ शॉट्स हैं उसमें एक शॉट था जिसके अंदर बहुत सारे कुछ चमगादड़ ऐसे राक्षस से घूम रहे होते हैं।
हाँ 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 राइट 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 राइट।
इतना डिस्टर्बिंग था वो, इतना डिस्टर्बिंग था कि उसके अंदर आपको समझ नहीं आएगा कि ये आपका आउट ऑफ फोकस नहीं हो जाते हैं, जैसे बिल्कुल वैसे करके जा रहा था कि चारों तरफ वो राक्षस
यार पता नहीं। यार साक्षी देख, ऐसा है डिस्टर्बिंग तो पूरी फिल्म थी, मैं तो डिस्टर्ब हो गया था वो देख के और मेरा मानसिक संतुलन डिस्टर्ब हो गया वो देख के।
<laughs> सॉरी पसीने भी आ रहे हैं तुम्हें वो सारे लेके, और मेरे खुद की हालत खराब होती
पसीने भैया मेरे को आग लग रही है ना अंदर से, दिक्कत ये हो रही है कि अंदर से खुंदक चढ़ रही है। यहाँ पे डायलॉग ऐसे निकले थे कि सपोले ने शेषनाग को लंबा कर दिया, ये डायलॉग आया था, ये लेजिट डायलॉग है अंदर, ले सपोले ने शेषनाग को लंबा कर दिया।
और
और ये तब आया था जब वो मूर्छे मूर्छित हो जाते हैं लक्ष्मण जी, जो उनका शे, शेष नाम रखा हुआ है।
नहीं नहीं। हाँ।
यार सपोले ने, अच्छा ये भी इंद्रजीत बोलता है मेरे ख्याल से कि सपोले ने नाग को लंबा कर दिया।
हाँ।
अबे क्या गुंडा पिक्चर चल रही है, कांति शाह के डायलॉग चिपका रहे हो अब यहाँ पे, तो इतनी शर्म नहीं आती।
नहीं नहीं और लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि आ, नहीं नहीं लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि ये तो, ये तो फिसड्डी है, मतलब फिसड्डी उस टाइम पे फिस, फिसड्डी बोलते थे क्या?
लंबू आटा को लंबा कर दिया, माचिस की तीली को खंबा कर दिया। एक मिनट भाई, फिसड्डी छोड़ दे, मैं मैं कह रहा हूं उसको भी छोड़ दे,
धाकड़ा को धोऊंगा ये भी छोड़ दूं, धोऊंगा।
लपेट धोऊंगा लपेट दूंगा, क्या चल रहा है भाई? दिल्ली की भाषा घुसा दो ना तुम, बिल्कुल ये काम करते हैं ना, भगवान राम और भगवान क्या नाम है लक्ष्मण जी को और हनुमान जी को साथ में मोमो खिलाते हुए दिखाए थे, हद होगी तुम्हारी यार।
मतलब कोई नहीं, let's call नहीं नहीं Om Raut जी, आप ही बस इतना बता दीजिए, अगर कभी आपके हिस्से ये देखने को मिले, वैसे तो आप क्यों ही देखोगे क्योंकि आपको adipurush देखने के बाद और इतने सारे रिएक्शंस लोगों से जो मिलेंगे फिर तो क्या ही देखोगे। लेकिन एक चीज ये जो इन्होंने ये dialogues दिए हैं और ये मॉडर्न मॉडर्न जो इन्होंने रामायण बनाई है, हाँ नहीं नहीं ये उन्होंने कहा था ना, हाँ उन्होंने कहा है ये वाली चीज, तो क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पर आप क्या क्या बदलना चाहते थे?
अबे सर हाँ मॉडर्न कहां से है? अच्छा कहा है उन्होंने? क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पे इन्होंने पूरा कॉन्सेप्ट ही बदल दिया। और मेरे ख्याल से तो यार रामायण है, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
एग्जैक्टली, काश ये ना बोला होता कि ये रामायण की एडेप्टेशन है तो चल जाता,
मैंने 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 भी यही बोला था कुछ दिन पहले कि भाई तुम लोग को ना बोलने की जरूरत नहीं थी कि ये रामायण है, तुम ऐसे ही बोल के निकल जाते एक बार को, फिर भी लोग एक्सेप्ट कर लेते।
फिर भी लोग देख लेते, लेकिन इन्होंने जो नहीं नहीं नहीं।
लेकिन ये ये ऐसे डायलॉग की लंबा कर दिया, धो दिया, और वो धाकड़ आसुर तेरे को यही धोऊंगा मैं, पकड़ूंगा मैं, यार हनुमान जी की थोड़ी इज्जत कर लो यार, वो भी छोड़ दो भाई। यहाँ पे तुमने बाकी सब भी छोड़ दो, चलो तू तू फिसड्डी कह रही थी, मैं कह रहा हूँ यहाँ पे इन्होंने उस टाइम को जो दिखाने के लिए सोटू से भाई उर्दू घुसा दिए बीच में, उर्दू के वर्ड्स घुसाए यार बीच में।
<laughs> हम्म उर्दू घुसा दिए।
रुको मैं बताता हूं आपको उर्दू के वर्ड जो मैं पकड़ पाया हूं कम से कम। यहाँ पे उन्होंने रोज शब्द का इस्तेमाल करा है कि रोज रोज उन्होंने कुछ ऐसे बोला था। उसके बाद इन्होंने बोला था मजदूर, उसके बाद इन्होंने बोला था चीज, जिद्दी और खुद, इस तरीके के कई शब्द थे जो हिंदी में आ सकते थे, लेकिन इन्होंने कहा कि नहीं हम मॉडर्न बना रहे, जैसा कि आपने भी कहा अभी साक्षी जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ओम जी को मैं बताना चाहूंगा, आपने स्क्रिप्ट राइटर जो चुना है बिल्कुल ब्रह्मास्त्र के लेवल का चुना है, बाय गॉड की कसम चुम्मा मार के चाटा मारूँगा।
नहीं, ओम रा <laughs> Om Raut जी को अगर आप सिर्फ़ ये कह रहे हैं कि स्क्रिप्ट राइटर के ऊपर तो Om Raut जी जो आपने डायरेक्शन किया है ना I am sorry to से लेकिन वाकई में छोटा भीम बन रहा था यहाँ पर या फिर बालवीर।
यार रावण, तेरे को ये नहीं लगा कि रावण क्रीप बनाया हुआ था बड़ा, आके ऐसे ए ऐसे कर रहा था।
क्या? क्रीप मतलब आप ये करवाएँगे और कब सीता
भाई रावण में इतनी, रावण में इतनी डिग्निटी थी वैसे कि भाई उसने ज़्यादा चू चपड़ नहीं करी थी।
you just you you just spoiled the concept of Ram Ravan वाला चीज़ ना कि जो उसके अंदर रामायण के अंदर था कैरेक्टर रावण उनको आज भी लोग पूछते हैं और मुझे एक जो मैं लाइव रिएक्शन लिया था लोगों का उधर तो उनमें से एक ने बोला कि जो राव, रावण को दिखाया गया है वो बहुत ही महान मतलब कि बहुत इंटेलिजेंट थे और ये सारी चीज़ें और वो उन्होंने कभी अपमान नहीं किया राम जी का क्योंकि वो जानते थे वो प्रभु राम है और यहाँ पर और सीता माता को बड़ी इज़्ज़त के साथ वहाँ रखा था लेकिन उनके ऊपर जो बेड़ियाँ उन्हें बाँध के लाया गया चाहे वो दिखाए फेक वाला दिखाए लेकिन माया तो बहुत इस तरह की चीज़ें ऐसी दिखाई गई वहाँ पर।
हाँ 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 हाँ। हाँ। भाई तूने एक चीज़ और याद दिला दी, वो फे, फेक वैसा करके माया। नहीं, एक चीज़ तूने और बढ़िया याद दिला दी।
हम्म।
सो, कुंभकर्ण वाला भी जब इन्होंने दिखाया कि ऐसा वैसा, अब कुंभकर्ण रामायण के अंदर जो हमने पहले भी देखी है या जो लिखा भी गया है, बड़े इंपॉर्टेंट एक कैरेक्टर थे।
हम्म।
और कुंभकर्ण एक वो इंसान थे आ, मतलब जो रावण के जो भाई बने थे, मतलब वो उनको बताते हैं कि जब उनको नींद से जगाया जाता है तो वो बताते हैं कि रावण यहाँ पे आप गलत थे, जो आपने करा वो ठीक नहीं था, लेकिन मैं आपका छोटा भाई हूं तो मेरी ज़िम्मेदारी बनती है।
हम्म। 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 तो
अच्छा, ज़िम्मेदारी वर्ड भी इसके अंदर आया था, ज़िम्मेदारी वर्ड भी आया था कि जब उन्होंने बोला था राम जी के लिए कि इतनी जल्दी यहाँ से वहां कैसे पहुंचेंगे, हनुमान जी कहते हैं ये मेरे, ये ज़िम्मेदारी मेरे कंधों पर है।
<laughs> मेरे कंधों पर।
तो ये ऐसे करके, तो ये भी एक उर्दू वर्ड खैर वो आ गया। खैर मैं ये कह रहा था कि ये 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 जो है कुंभकर्ण ने बाद में उनको समझाया था कि आप गलत हो, लेकिन मैं फिर भी आपका साथ दूँगा क्योंकि ये मेरा धर्म है, ये मैं आपका छोटा भाई हूं, मेरी मेरी ज़िम्मेदारी बनती है।
बहुत मस्ती हनुमान जी से भी कराई गई है। क्योंकि मैं आपका धर्म है।
ये ये पूरा वो जो एक ब्लैक एंड व्हाइट जिस तरीके से कर, पूरा कर दिया, जो यहाँ पे ग्रे शेड्स थे, जो यहाँ पे समझाने की जरूरत थी, क्योंकि वो लोग भी इस तरीके से बताया था कि ज्ञानी थे, वो ऐसे नहीं थे कि बिल्कुल ही इस तरीके से बुरे हाल कर रहे हैं, उनको समझाया था वो नहीं समझे थे। कुंभकर्ण को बिल्कुल यहाँ पे ऐसे लाके बना दिया कि ले दो बाण मर जा।
अभिषेक एक मुझे बात बताइए यार हम इतना डिस्कस कर रहे हैं सारी चीज़ें हम जिस उससे गए थे कि हाँ Adipurush देखने के लिए जा रहे हैं और क्योंकि ये रामायण का अडेप्टेशन है तो क्या देखते टाइम तुम्हारे दिमाग में भी रामायण रामानंद सागर वाली रामायण चल रही थी और तुम क्या उससे कंपेयर कर रहे थे? क्योंकि मेरे साथ बहुत सारी जगह ऐसा हो रहा था मैंने कहा यार ये तो नहीं था यहाँ पर ऐसे तो नहीं हुआ था।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। और मैं तो भाई मैं तो मैं तो वो भी कंपेयर कर रहा था 1992 और 3 के बीच में जो वो मूवी आई थी, जो इंडिया एंड जापानीज वेंचर थी, Ramayan the legend of Prince Ram.
जापानीज वाला रामायण ना हम्म।
आप आज भी देख लो, सोचिए उस टाइम पे कितनी मेहनत करी गई होगी।
उससे बेहतर कुछ नहीं है वाकई में।
टू डी एनिमेशन उस तरीके से उन्होंने वो एक एक जो पूरा पन्ना जो खुद स्केच करके बनाया जाता था उस टाइम एनिमेशन, और उसके बाद जो इंडिया में जो डब करके लेके आए थे राम जी के लिए अरुण गोविल लेकर आए थे, और रावण के लिए अमरीश पुरी साहब को लेकर आए थे और इतनी मेहनत मतलब एक एक चीज की करी हुई थी।
वो भी बेहतर हम्म। लेकिन उन्होंने ध्यान दिया उस चीज़ लेकिन उस पे ध्यान दिया, उन्होंने भी अलग एक एनिमेटेड बनाया, लेकिन कभी वो तो चेंज नहीं किया ना कि रामायण का कॉन्सेप्ट तो नहीं बदला ना, रामायण के अंदर चेंजेस तो नहीं किया ना।
और भाई उसमें भाई भाई मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि उसके अंदर अगर गाने भी थे ना, मेरे को आज तक याद है।
हम्म।
उसके अंदर जब हनुमान जी जब पहुंचते हैं सीता जी से मिलने के लिए, तब वो गाना एक बड़ा प्यारा सा आता है, इतना अच्छा लगता है आज भी सुन के कि उदित नारायण की आवाज थी कि जननी में रामदूत हनुमान, वो एक आता है।
हम्म।
उसके अलावा जो और दूसरा जो गाना चलता था उसके उस उस रामायण में जो एनिमेटेड वाली थी यार, वो भी आज तक याद है सारे लोगों को। और मतलब कमाल है कि इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है।
एक वर्ड।
अच्छा एक डायलॉग मेरे को और याद आ गया, उसके बाद अपना पॉइंट रख लेना मेरे को, क्योंकि मैं भरा पड़ा हूं यहाँ पे, इतनी घटिया पिक्चर थी यार।
अच्छा। हम्म।
क्यों एक डायलॉग आता है, सो लक्ष्मण जी मूर्छित होते हैं, ये फैक्ट हम एस्टैब्लिश कर चुके हैं, ऐसा होता है, कम से कम लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद बात होती है कि संजीवनी बूटी लेके आनी है, ठीक है जी, हम हम सेम पेज पे हैं।
हाँ बिल्कुल सेम पेज पे है।
संजीवनी बूटी लेकर आनी है, उनसे पूछते हैं अच्छा संजीवनी बूटी होती कैसी है, तो बड़ा लंबा चौड़ा, वो सुगंध नहीं देती, वो दुर्गंध नहीं देती, वो पीली नहीं पड़ती, वो हरी नहीं पड़ती, वो ये नहीं होता, वो नहीं होता।
हाँ। ये थी वो रंग की नहीं होती, वो हरी नहीं पड़ती।
एंड में आके बोलते हैं संजीवनी, अच्छा ये डायलॉग मैंने लिखा हुआ है, कहा गया, संजीवनी संजीवनी है और यही उसकी पहचान है।
<laughs> वो तो एपिक था।
जिसको पता नहीं है संजीवनी क्या है, उसको क्या समझा रहे हो कि संजीवनी संजीवनी है और उसकी कोई पहचान नहीं है।
इस बात इस बात में मेरा
अबे पागल वागल हो गए हो, लॉजिक डाल दो थोड़ा सा।
और वहाँ पर भी लॉजिक का ये कि जो हमने सुना है, मतलब I don't know कि तुमने शायद क्या सुना है, पर मैंने ये सुना था कि जब हनुमान जी वहाँ पर पहुँचे थे तब तक वो भूल चुके थे और वो कंफ्यूज हो गए थे कि कौन सी इनमें से संजीवनी बूटी है।
क्या
तो तो
नहीं, ऐसा एग्जैक्टली वो कंफ्यूज इसलिए हुए थे क्योंकि वो बताया गया था कि ऐसी होगी वैसी होगी, और उसके बाद वो वहां जाके जब देखते हैं कि इतने सारे वो जो हैं उनके बीच में अभी भी पहचानना मुश्किल हो गया है।
हाँ, तो वो कंफ्यूज हो गए थे, तो उन्होंने हाँ, तो यहाँ पर जो इस फिल्म में हुआ, उन्होंने ये कहा कि अच्छा एक ले जाके क्या होगा, बहुत सारे की जरूरत पड़ सकती है, इसलिए सबको ले चलता हूँ कि और लोगों को भी जरूरत पड़ सकती है। यहाँ उन्होंने ऐसा बोला। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिससे ना हम
विभीषण की बीवी झाड़ फूक कर रही थी यार।
लेकिन हम रिलेट नहीं कर पाए। और वाकई में अगर ये अडेप्टेशन देखा जाए कि ये रामायण का अडेप्टेशन, तो I am sorry to से कि आपने बहुत गलत कदम उठाया। ऐसा एज एन ऑडियंस भी हम बोल रहे हैं कि बहुत गलत कदम उठाया गया, क्योंकि हम ना तो रिलेट कर पाए और एक भी कैरेक्टर ऐसा नहीं था जिससे वो इमोशंस हम फील कर पाए। तो हमारे लिए बहुत ही प्लेन, ब्लंट और काफी हद तक सर में दर्द करने वाली फिल्म रही।
एक डायलॉग और है, मैं बजरंग बली, मैं लिख के लाया हूँ।
बजरंग बली।
बजरंग बली जी जो आते हैं, वापस आते हैं लंका से, और उसके बाद जब उनसे पूछते हैं कि भैया क्या वहां पे कैसे हुआ, क्या हुआ, क्या कह के आए हो, तो वो आगे से बोलते हैं, बोल दिया जो हमारी बहनों को हाथ लगाएगा उनकी लंका लगा देंगे।
हम्म।
ये लंका लगा देंगे टाइप हमारी भाषाएं होती हैं, हम जो आजकल बोलते हैं।
एग्जैक्टली this torture तो बहुत सही कहा था।
हनुमान जी उस टाइम पे बजरंग बली जो आपने नाम रखा है बजरंग, तो वो उस टाइम पे बोल के आ रहे हैं कि उनको बोल के आ गया मैं लंका लगा देंगे।
हम्म। नहीं नहीं, तो मैं वही बोल रही हूँ ना, तो उनमें से एक इंसान ने बहुत सही बोला जिसका रिएक्शंस, पब्लिक रिएक्शन मैंने लिया।
ये क्या बात होती है?
उन्होंने बोला कि देखिए ये सतयुग वाली है, वो रामायण तो नहीं है, वाकई में अगर मॉडर्न रामायण तो ये कलयुग वाली रामायण है, और वो भी कि जिसे हम अपनी जनरेशन या फिर अपने ये बच्चों को नहीं दिखा सकते इस तरह के।
तो कलयुग में अच्छा कलयुग में कलयुग में एक पॉइंट और बताओ कि आ, ये गंदी एक्टिंग ज़रूरी है क्या?
हम्म। आ, वो
सनी सिंह को आप कुछ पकड़ना चाहोगे उनकी एक्टिंग पे?
वो कास्टिंग वालों को मैंने पहले ही बोल दिया है कि उन्होंने
नहीं कास्टिंग नहीं अभी एक्टिंग बोलो। कास्टिंग तो चलो कर लिया जो कर लिया उन्होंने ट्रेलर में एक आधा मैं मैंने बेनिफिट ऑफ़ डाउट दे दिया।
उन्हें मात्र कुछ dialogues हाँ कुछ dialogues दिए।
मैंने बेनिफिट ऑफ़ डाउट दे दिया कि ट्रेलर में उनका एक डायलॉग आया था और वो गंदा था। मगर चलो फ़िल्म के अंदर क्या पता अच्छा करा होगा।
हम्म।
एक आधा गलती से किस्मत खराब हो गई गंदा वाला डायलॉग ही ट्रेलर में आ गया। लेकिन पूरी पिक्चर में जब उसने भाई ने बड़ी एक्टिंग करी पता कब करी है? जब वो मूर्छित था।
हाँ जब वो लेटर।
जैसे ही उठा क्या हद हो गई यार तेरी यार।
लेकिन वाकई में इस तरह की जो चीजें हमें देखने के लिए मिली उसके बाद तो ऐसा लगा कि शायद अगर ये प्रोफेशन की मजबूरी नहीं होती तो नहीं होता, नहीं जाया जाता। क्यों? क्योंकि ऐसे माइंड ब्लोन वाली चीज हो गई।
भाई बा, बात बात पे वो दस मुँह आ जाते हैं सैफ का ऐसा लग रहा था क्या मज़ाक चल रहा था।
नहीं नहीं, वो काफी क्रिंज और ऐसा लगता है कि I will not recommend to my family कि आप उसको, सॉरी मेरे को ऐसे लगे
ऐसे आ गए एकदम से आपस में बात करे जा रहे bro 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 यार नाखून ना मार यार। उनको मार भाई जिन्होंने बनाया उनके उनकी नाभि पे बाण मारो यार। उनकी नाभि नाखून मारो जाके।
शांत भीम शांत, तो मैं इसको शांत करती हूँ। लेकिन ये तो हमारा रिएक्शन था क्योंकि हम वो टॉर्चर सहन करके आए हैं, बट क्या पता आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमें जरूर कमेंट करके बताएँ, हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको क्यों अच्छी लगी और क्या वजह थी कि आपको खराब लगी, वो भी हमें बता दीजिएगा अगर खराब लगी है तो।
मेरा भरोसा उठ जाएगा आपके ऊपर से अगर अच्छी लग गई तो।
बाकी तो इसको शांत कर लेंगे हम क्योंकि अभी ये सदमे में है और ये अभी उबर नहीं पाएगा दो दिन तक। Thank you so much and मेरा नाम है साक्षी, आप देख रहे हैं Uncut.
मैं हूँ अभिषेक। Uncut.